अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम।
इस सेशन में हम लोग ये बात करेंगे कि जो CreativeWriting का कोर्स है उसमें वाइडर टॉपिक्स क्या हैं। और कोर्स शुरू करने से पहले ये ज़रूरी है कि हम समझें कि CreativeWriting है क्या और आमिना और मैं आपकी इंस्ट्रक्टर्स हम लोग इसको किस तरह से लेते हैं। और CreativeWriting और एक Business Writing का भी इसमें थोड़ा सा हिस्सा है क्योंकि वो भी आपके लिए यूज़फुल रहेगा जब आप CreativeWriting की असाइनमेंट्स करेंगे या अपने क्लाइंट्स के साथ डील करेंगे। आमिना, आप CreativeWriting को कैसे लेती हैं?
मेरे लिए CreativeWriting जो है वो बेसिकली एक कोई भी राइटिंग जिसमें एक ओरिजिनल थॉट कैप्चर हो रही हो,
आपकी इमेजिनेशन कैप्चर हो रही हो, सेल्फ एक्सप्रेशन कैप्चर हो रहा हो, um, जो आपकी बेसिकली ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस हैं ना, वो आप कितने क्रिएटिवली, कितने मज़े में, कितने जिद्दत के साथ उसको आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, वो जो है मेरे लिए CreativeWriting होती है। क्योंकि यही चीज़ें हैं जो आपके ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस होते हैं, जो आप रोज़मर्रा जिन चीज़ों से गुज़र रहे होते हैं, उसको आप कितने मज़े में, कितने क्रिएटिवली, कितने इनोवेशन के साथ जो है वो आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, लिख सकते हैं। अल्फाज के जो जोड़ तोड़ है उसको आप किस तरह करते हैं, वो मेरे लिए CreativeWriting है।
I am sure you have something to add to this as well.
हाँ, I think it's interesting, जैसे आपने कहा कि किसी कहानी को आप क्रिएटिवली एड्रेस करते हैं या कैप्चर करते हैं और हो सकता है कहानियाँ सिमिलर हों, the same thing may have happened to the two of us, लेकिन हर बंदा उसको देखता डिफरेंट तरह है, उसको एक्सपीरियंस डिफरेंटली करता है, उसको लिखता डिफरेंटली है, उसका अल्फाज का चुनाव, उसका एंगल क्या ले रहा है, उसको पर्सनल एंगल से ले रहा है या पॉलिटिकल एंगल ले रहा है या कौन सा एंगल ले रहा है। तो I think उसमें इतनी इन्फिनिट पॉसिबिलिटीज़ हैं कि एक ही कहानी को कैसे कवर किया जाता है। I think that creates the beauty. और बिल्डिंग ब्लॉक सबके पास सेम है, लेकिन हर बंदा उनको पुट टुगेदर डिफरेंटली करता है और उससे एक हर एक नई तख्लीक सामने आती है।
वो जो डाइवर्सिटी है, जो डाइवर्सिटी है हम लोगों की, इंसान की जो एक डाइवर्सिटी, उसी में खूबसूरती आती है।
डाइवर्सिटी, बिल्कुल, हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ, हाँ,
We were talking अर्लियर, तो you were saying कि ब्यूटी है एक क्रिएटिविटी में। So I think that self expression, the word self in the expression actually brings a creative creativity in the writing, चाहे वो फिक्शन हो, नॉन फिक्शन हो, उसके बारे में आगे जाके भी बात होगी।
hmm, hmm, हाँ, हाँ,
तो वो I think that's that's the beauty of CreativeWriting.
हाँ, हम्म,
और मेरे ख्याल में इसको लोग आहिस्ता आहिस्ता समझ रहे हैं कि ये एक अलग एंटिटी है जिसकी वजह से एक पूरा आ, ये स्कूल ऑफ थॉट भी है, पढ़ाया भी जा रहा है एज अ सेपरेट सब्जेक्ट, और इसमें जो जॉब अवेलेबिलिटीज़ हैं वो बढ़ती चली जा रही है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे ही।
आपका क्या ख्याल है कि जॉब की डिमांड की वजह से CreativeWriting आई है या CreativeWriting की वजह से जॉब्स बन रही है?
I think it's a bit of both, क्योंकि जैसे सोशल मीडिया इतना ज़्यादा है और इंटरनेट की इतनी सारी, अब पहले तो ये होता था कि दो चार गिनती के अखबार हैं और अगर आप लिखना चाह रहे हैं आप उसके लिए लिखेंगे।
अब इतनी सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके लिए उनको राइटर्स चाहिए। तो लोगों को एक तो प्रैक्टिस भी करने को मिल रही है कि वो फेसबुक पे लिख रहे हैं या ट्विटर पे लिख रहे हैं, अपने आप को कैसे उन्होंने कंसाइज तरीके से एक्सप्रेस करना है। और because all these platforms are there and all this internet explosion is there, तो उसकी नीड भी बढ़ती जा रही है।
आई थिंक ये जो इंटरनेट की हमने बात की ना, तो दिस होल कंप्यूटर ओरिएंटेशन जो हम डिजिटाइज करते जा रहे हैं अपने काम को, तो Business Writing में भी I think now it's becoming an art in itself.
हाँ। हम्म। हम्म।
मतलब पहले तो Business Writing होता था to communicate, to sort of inform people, to illustrate a point, या एक आप ख़त किताबत जो है कम्युनिकेशन जो चल रही होती थी कि भाई ये काम हो रहा है, इसको ऐसे है, या मैं करना चाहता हूँ, इजाज़तें लेनी पड़ती थी and all of those things, वो भी कंप्यूटराइज होने की वजह से अब आप ईमेल बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है।
हम्म। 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 हाँ। हाँ। बहुत ज़्यादा।
आई थिंक रिपोर्ट राइटिंग भी काफ़ी इस्तेमाल होती है, प्रेजेंटेशंस इस्तेमाल होती हैं।
हम्म। हाँ।
तो व्हाट डू यू फील कि Business Writing जो है वो एक फील्ड भी बन गई है which we will be talking about in this session, तो हाउ डू यू टेक?
बिल्कुल। हाँ। इसमें देखिए, Business Writing तो उसका नाम तो Business Writing है क्योंकि आप काम से रिलेटेड उसमें कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, लेकिन it's not for a certain kind of people only. Business Writing सबके लिए। अगर आप creative राइटर हैं, आपने कोई अपना असाइनमेंट लेनी है, आपने नेगोशिएट करना है, आपने अपने आप को प्रेजेंट करना है कैसे, जैसे आमिना ने कहा कि प्रेजेंटेशन स्किल्स हैं, तो आप अपना पोर्टफोलियो कैसे प्रेजेंट करेंगे, ये स्किल्स सबके लिए इंपॉर्टेंट है। Business Writing is not just for people working in a nine to five office, बल्कि ये हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है। और ईमेल्स जैसे आपने कहा वो तो हर शख्स को लिखनी है और बहुत ज़्यादा लिखनी पड़ती हैं आजकल, तो उसके लिए फिर ये एक असेंशियल है, बिल्कुल बेसिक स्किल है।
तब यहाँ पे एक थोड़ी सी बहस की बात करते हैं कि व्हाट्सएप और एसएमएस जो है ये अब Business Writing में आता है या ये सोशलाइजिंग में आता है या ये अ बिट ऑफ बोथ हो गया है।
देखिए, हर चीज़ जब हम लिखते हैं तो हमने ये पहले भी ये बात हम हो सकता है आपस में कर रहे थे कि ऑडियंस को आपने दिमाग में रखना है। तो व्हाट्सएप मैसेज अगर मैं आपको कर रही हूँ तो वो हो सकता है मैं बेतकल्लुफ़ कर लूँ, लेकिन उसमें ट्रिकी है क्योंकि जब आप किसी अपने कॉलीग को कर रहे हैं जिससे आपका बेतकल्लुफ़ी का रिश्ता नहीं है, यू माइट थिंक कि चलो व्हाट्सएप है मैं कुछ भी लिख लूँ, लेकिन उसमें आपको केयरफुल होना चाहिए किस वक्त आप वो छोटी छोटी एब्रीविएटेड स्पेलिंग्स लिख सकते हैं। अगर आपने अपने मैनेजर को लिखना है, वो रीचेबल नहीं है ईमेल पे, अगर आप व्हाट्सएप करके कह रहे हैं मैं आज बीमार हूँ, मैं नहीं आ सकती, so you have to be formal in that also. तो उसके भी बाकायदा आदाब और एटिकेट हैं।
तो मेरे ख्याल में यहाँ पे जो I think something that we are sort of learning is कि CreativeWriting का फॉर्मेट जो है वो टूल जो भी इस्तेमाल हो रहा हो, चाहे वो आप digital कर रहे हो या कागज़ पे लिख रहे हो, इसी तरह Business Writing का टूल जो भी इस्तेमाल कर रहे हो, जो बेसिकली अप्रोच है और फॉर्मेट है, वहाँ से हम ये दो चीज़ें जो है डिस्टिंक्ट करते हैं।
हम्म। हाँ। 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 बिल्कुल ऐसे।
जो अब आगे हम सीखने जा रहे हैं, the things that we'll be learning through the CreativeWriting course, उसमें ऑब्वियसली हम आपको बताएंगे कि इसका जो पूरा एस्पेक्ट है वो क्या-क्या है, CreativeWriting में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कौन से फॉर्मेट्स हैं, कौन से टूल्स हैं, असल में राइटिंग जो है ना बेसिस वो नहीं बदलती, मगर टूल्स बदलते रहते हैं। अब उन टूल्स के साथ आपको राइटिंग अपनी अडेप्ट करनी पड़ेगी, उसको बदलना पड़ेगा। तो आप किस तरह उसको अडेप्ट करेंगे? एक राइटिंग का प्रोसेस, चाहे वो CreativeWriting हो, चाहे वो Business Writing का एक्सप्रेशन हो, वो हम आपको बताएंगे कि आगे जो ये कोर्स आप करेंगे उसमें आप क्रिएटिवली अगर लिखना चाह रहे हैं, चाहे वो फ़िक्शन के लिए हो, नॉन फिक्शन के लिए हो, online मीडिया के लिए हो, मेन स्ट्रीम मीडिया के लिए हो, या किताबों के लिए हो, रिपोर्ट्स के लिए हो, वो हम कैसे लिखेंगे। और इसी तरह अगर आप Business Writing करना चाह रहे हैं, जहाँ पे आपको एक्सप्रेशन देना है, इंफॉर्मेशन देनी है, उसको आप कैसे लिखेंगे। तो आ, हमारी कोशिश ये होगी कि हम आपको ये बताएं कि आ, लिखना कैसे है, बेसिस क्या है, फॉर्मेट क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है, लफ्ज़ों को जोड़ के, जुमलों को जोड़ के कैसे हमने आगे लिखना है, ताकि अगर टूल्स बदलते भी चले जाएं, जो कि बदलते रहेंगे, आते हुए बदलते रहेंगे, आपकी बेसिस स्ट्रॉन्ग होगी और आपको पता होगा कि आपने उन टूल्स के लिए कैसे अडेप्ट करना है।
Um, any final words?
बस we are going to start you off on the journey और इंशाल्लाह फिर आप इसको आगे लेके चलें और आप उसको अपनी लर्निंग को कंटिन्यू रखें ताकि आपकी CreativeWriting में और से और ज़्यादा पॉलिश आती जाए। Thank you.
Thank you.